नमस्कार दोस्तों, मैं एसपी सिंह Tech Bulls में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों आज के इस video में हम बात करेंगे कि आप Joomla से किस तरीके से आसानी से फ्री में responsive साइट बना सकते हैं। जी दोस्तों, सबसे पहले तो responsive साइट्स वो होती हैं जिनमें आप लैपटॉप व्यू में और मोबाइल व्यू में दोनों में ही आसानी से यूज कर सकें और जिनका स्टाइल में कोई गड़बड़ी ना हो। जी दोस्तों, काफी अच्छे से मेंटेन की जाती हैं जो साइट्स, उन्हें responsive साइट्स कहते हैं। जी दोस्तों, तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले हमारा चैनल है Tech Bulls, यदि आपने सब्सक्राइब ना किया हो तो आप यहाँ से सब्सक्राइब कर सकते हैं और इस video को आपको अच्छा लगे तो लाइक भी जरूर कीजिएगा। तो यहाँ से हमें Joomla पर जाना होगा, Joomla dot O R G. यहाँ से Joomla की एक फाइल डाउनलोड करनी होगी जो मैंने पहले से ही की हुई है। आप यहाँ से क्लिक करके फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, वो फाइल देखते हैं हम। हमने यहाँ पर डाउनलोड में होगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं Joomla, इसे यहाँ से कट करते हैं और एक्सट्रैक्ट करना होगा। सबसे पहले तो इस फाइल को यहाँ पर पेस्ट करते हैं, एक्सट्रैक्ट हेयर। मैं इस फाइल को एक्सट्रैक्ट कर लेता हूं। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी फाइल एक्सट्रैक्ट हो चुकी है। यहाँ पर हमारा पैकेज है, जो जिप फाइल है, उसे यहाँ से रिमूव कर दें, यहाँ पर वापस पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा Joomla का पूरा सेटअप है। यहाँ से इस फोल्डर को नेम दे देते हैं हम, रीनेम Joomla और एंटर। अब यहाँ से इसे कट करते हैं। अब हमें इसे लोकल डिस्क सी में वैम्प में लेके जाना होगा। वैम्प में डब्ल्यू डब्ल्यू में जाके पेस्ट करना होगा सीधा सीधा। यदि दोस्तों आपने वैम्प को डाउनलोड नहीं किया या इंस्टॉल नहीं किया है तो आपको वैम्प की जरूरत होगी, क्योंकि Joomla को पहले हम लोकल होस्ट पर रन करेंगे। मैं आपको ऑनलाइन होस्टिंग करना नहीं बता रहा हूं, मैं सिर्फ आपको website डिजाइन करके दिखा रहा हूं। आप होस्टिंग करना चाहते हैं तो आप कोई और video देख सकते हैं या फिर आप मुझे रिक्वेस्ट कर सकते हैं, मैं आपके लिए वो video भी बना दूंगा। जी दोस्तों, यहाँ से आप Joomla आप देख सकते हैं हमारा स्टार्ट हो चुका है। अब हमें वैम्प को शुरू करना होगा। जी दोस्तों, यहाँ से वैम्प सर्वर को स्टार्ट करना होगा। मैंने पहले से स्टार्ट किया हुआ, तो यहाँ से अब हम लोकल होस्ट रन करेंगे। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा लोकल होस्ट ओपन हो चुका है। यहाँ पर योर प्रोजेक्ट्स में आपको Joomla दिखाई दे रहा होगा। Joomla को ओपन करके ओपन करेंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा Joomla स्टार्ट हो चुका है। यहाँ से हमें अपनी साइट का नाम डालना होगा, जो आपका नाम देना चाहते हैं। मेरे चैनल का नाम Tech Bulls है तो मैं अपनी साइट का नाम भी Tech Bulls डाल देता हूँ, Tech Bulls. यहाँ पर डिस्क्रिप्शन को आप खाली छोड़ दें। यहाँ पर ईमेल डालना होगा। यदि आप लोकल होस्ट पे काम कर रहे हैं तो आप ईमेल कुछ भी डालिए, एडमिन।
Admin at the rate Gmail dot com डाल दिया मैंने, क्योंकि ये लोकल है। यदि आप सर्वर पर अपलोड करेंगे, ऑनलाइन इंस्टॉल करना चाहते हैं और होस्टिंग करके करें, तो आपको जब डोमेन नेम खरीदते हैं और आप होस्ट करते हैं अपनी साइट को, तो वहां से आपको ईमेल और पासवर्ड मिलता है, उन्हें ही डालिए। यूजर नेम भी वहीं से मिलेगा। मैं यहाँ एडमिन डालता हूँ, यहाँ पासवर्ड भी मेरा एडमिन है, confirm password admin, site offline yes, next. यहाँ से आप देख सकते हैं जो मेरा लोकल होस्ट है, यहाँ पर होस्ट नेम मैंने लोकल होस्ट डाला है क्योंकि यहाँ पर हम सर्वर पर नहीं कर रहे हैं काम, लोकल होस्ट पर काम कर रहे हैं। तो यदि आप ऑनलाइन काम करें तो वहां आपको अपना होस्ट का नाम डालना होगा, जैसे होस्टगेटर, गोडैडी डॉट कॉम वगैरह वगैरह। यहाँ से हमारा जो यूजर नेम होगा लोकल होस्ट का वो रूट होता है बाय डिफॉल्ट, और पासवर्ड हम ब्लैंक छोड़ेंगे क्योंकि ये डाटाबेस का पासवर्ड है। यहाँ पर हम कोई डाटाबेस का पासवर्ड नहीं देंगे। डाटाबेस का नेम हमारा Joomla है, जो अभी हमने फोल्डर का नाम डाला था, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर जो हमने अभी फोल्डर का नाम डाला था, ये ये हमारा डाटाबेस का नेम है। इसी को ताकि हम याद रख सकें कि हम Joomla पर काम कर रहे हैं और Joomla ही हमने डाटाबेस का नाम दे दिया। दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ से इंस्टॉलेशन के बाद हमें इंस्टॉलेशन को रिमूव करना होगा। जी दोस्तों, जो फोल्डर हमने वहां से एक्सट्रैक्ट करके कॉपी पेस्ट किया था उसे हमें रिमूव करना होगा। यहाँ से हमारा रिमूव हो चुका है। अब हमें एडमिनिस्ट्रेशन यानी कंट्रोल पैनल पर जाना होगा। आप यहाँ पर देख सकते हैं हमारी Joomla का नया डाटाबेस क्रिएट हो चुका होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं, और इसके अंदर 61 टेबल्स होते हैं। जी दोस्तों, ये बाय डिफॉल्ट बनाता है तो 61 टेबल्स होते हैं Joomla के अंदर। यहाँ से अब हमारा जो हमने एडमिन और पासवर्ड एडमिन डाला था उसी को फिल करें और लॉगिन करें। आप देख सकते हैं हमारा जो 3.6 का कंट्रोल पैनल है वो कुछ इस तरीके से दिखाई देगा। यहाँ पर एक नए टैब में आप अपनी साइट को ओपन कर लें। यहाँ पर लॉगिन करना होगा। आप देख सकते हैं जो बाय डिफॉल्ट साइट आएगी वो आपकी कुछ इस तरीके से आएगी। तो अब इसे किस तरीके से डिजाइन करेंगे, सबसे पहले Joomla के अंदर क्या चीज इंपॉर्टेंट होती है। जी दोस्तों, Joomla के अंदर यहाँ से आप एक्सटेंशन में जाएं और टेम्पलेट्स में जाएं। यहाँ पर टेम्पलेट्स होते हैं, जो ये हमारा लगा हुआ है एक टेम्पलेट है सिंपल सा। यहाँ आप देख सकते हैं ये वाला टेम्पलेट यूज हुआ है। मैं इसे यूज करके दिखाता हूँ बी थ्री को मैंने सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर जाकर रिफ्रेश।
आप देख सकते हैं हमारा टेम्पलेट चेंज हो गया। टेम्पलेट, थीम्स, इसे WordPress के अंदर थीम बोला जाता है और Joomla के अंदर टेम्पलेट्स बोला जाता है। तो आप कुछ भी बोल सकते हैं। यहाँ पर Joomla का इस, जो अपना तरीका है वो टेम्पलेट्स है। इसमें मॉड्यूल्स यूज होते हैं, प्लगइन्स यूज होते हैं, टेम्पलेट्स यूज होते हैं। जी दोस्तों, सबसे पहले हमें एक ऑप्शन पर जाकर इसे कॉन्फ़िगरेशन को ऑन करना होगा। यहाँ से आप देख सकते हैं पोजीशन अनेबल करनी होगी। ये सबसे मेन काम है, ताकि इससे क्या होता है, इससे हम अपनी साइट पर देख सकते हैं कि कौन सी पोजीशन खाली है। यहाँ पर आपको क्या करना होगा, question mark TP is equal to one, आप देख सकते हैं, इसे क्लिक करें और एंटर करें। आपको ये दिखाएगा कि आपकी साइट में कहां कहां पर पोजीशन खाली है। यहाँ पर आप देख सकते हैं इन जगहों पर आप कुछ भी ऐड कर सकते हैं। जो जगह खाली है आपकी साइट के अंदर वो ये सारी है। जी दोस्तों, ये काफी अच्छा तरीका है इसके अंदर पोजीशन देखने का। अब हमें क्या करना होगा, एक अच्छा सा टेम्पलेट डाउनलोड करना होगा। जी दोस्तों, पेड टेम्पलेट्स भी मिलते हैं आपको, फ्री टेम्पलेट्स भी मिलते हैं। मैं एक फ्री टेम्पलेट्स का एग्जांपल लेके आपको दिखाऊंगा। तो सबसे पहले मेरे पास एक साइट है जो Joomla के टेम्पलेट्स फ्री देती है, वहां से आपको टेम्पलेट्स, एक्सटेंशंस वगैरह वगैरह फ्री मिलेंगे। तो सबसे पहले उस पर चलते हैं। उस साइट का नाम है जूमस्पेयर। जी दोस्तों, आप स्पेलिंग देख सकते हैं, J double O M S H A P E R, Joomshaper. यहाँ से इनकी एक टेम्पलेट है जिसका नाम है हेलिक्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं इनके काफी सारे टेम्पलेट्स हैं। एक ये है, यहाँ पर एक ये फ्री है और काफी सारे एक्सटेंशंस भी आपको देता है। तो हम यहाँ से हेलिक्स टेम्पलेट को डाउनलोड करेंगे। काफी अच्छा टेम्पलेट है इनका। तो दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा हेलिक्स ओपन हो चुका है। यहाँ से लाइव डेमो लेते हैं एक हेलिक्स का। डाउनलोड करने से पहले किसी भी थीम या टेम्पलेट का लाइव डेमो लेना चाहिए, जिससे आपको पता चल जाएगा कि वो आपकी साइट कैसी दिखेगी काफी हद तक उस टेम्पलेट को यूज करके। तो दोस्तों आप देख सकते हैं हमारा लाइव डेमो ओपन हो चुका है। यहाँ से आपकी थीम कुछ इस तरीके से दिखेगी। यहाँ पर ये सब मेन्यूज हैं, यहाँ पर पेजेस हैं, यहाँ पर मेन्यू है, यहाँ पर सर्च बॉक्स है आपका, यहाँ पर होम वगैरह, यहाँ पर सभी चीजें हैं। यहाँ पर मेन्यू इसमें दो बार है, एक बार यहाँ पर है और एक बार यहाँ पर है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके आइकन्स वगैरह सभी ऊपर हैं और यहाँ पर आपके कॉन्टैक्ट्स वगैरह हैं, ईमेल आईडी है ऑनर की, और यहाँ पर आपका स्लाइडर है और यहाँ पर फीचर्स वगैरह हैं आपके। यहाँ पर आप देख सकते हैं काफी अच्छी थीम है, आपको इसमें काफी अच्छी चीजें मिलेंगी और फ्री थीम है। सबसे बड़ी बात ये थीम फ्री है। तो दोस्तों इसे हम डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर डिटेल यहाँ से लाइव डेमो के साइड में डाउनलोड का ऑप्शन है, यहाँ से आप डाउनलोड करें। मैंने इसे भी डाउनलोड किया हुआ है तो मैं यहाँ से इसे कैंसिल करता हूँ और आपको एक्सट्रैक्ट करके दिखाता हूँ। यहाँ पर आप डाउनलोड में देख सकते हैं मैंने हेलिक्स को डाउनलोड किया है। यहाँ पर दो फाइल्स मिलेंगी आपको हेलिक्स की, एक 34 MB की होगी और एक 2 MB की होगी। यहाँ पर 34 MB की है जो वो क्विक स्टार्ट है और जो टेम्पलेट है वो 2 MB का है। तो दोनों फाइल्स आपको डाउनलोड करनी होंगी। यहाँ से अब हमें Joomla के अंदर जाना होगा और एक्सटेंशन में मैनेजर में इंस्टॉल में जाना होगा। हमें पहले फाइल्स को Joomla के अंदर इंस्टॉल करना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं install from folder, sorry upload package file, choose, यहाँ से डाउनलोड सिलेक्ट और पहले हम टेम्पलेट को इंस्टॉल करते हैं, अपलोड एंड इंस्टॉल। यहाँ पर हमारी इंस्टॉल सक्सेसफुल हो चुकी है। अब हम दूसरी फाइल को चूज करते हैं और इंस्टॉल करते हैं। क्विक स्टार्ट को चूज करते हैं और इंस्टॉल करते हैं। यहाँ पर हमारी दोनों फाइल्स इंस्टॉल हो चुकी है। अब हमें क्या करना होगा, हमारा टेम्पलेट कहाँ पर होगा? हमारा टेम्पलेट यहाँ पर एक्सटेंशन के अंदर टेम्पलेट्स के अंदर होगा। तो हम टेम्पलेट्स पर क्लिक करते हैं। आप देख सकते हैं यहाँ पर हेलिक्स डिफॉल्ट के नाम से एक साइट यहाँ पर टेम्पलेट ऐड हो चुका है। तो इसे डिफॉल्ट करेंगे यहाँ पर स्टार मार्क करके, या फिर आप यहाँ से सिलेक्ट करके और यहाँ से डिफॉल्ट यूज कर सकते हैं, आपकी जैसी मर्जी आप वैसे यूज करें। अब हम अपनी साइट को रिफ्रेश करके देखेंगे। आप देख सकते हैं हमारा हेलिक्स यूज हो चुका है, लेकिन ये सारा एम्प्टी है, इसके अंदर कुछ भी नहीं है। अभी ये पूरा का पूरा एम्प्टी है। यहाँ पर आपको इसके अंदर कुछ नहीं दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो आपको करना क्या होगा, अब आपको यहाँ से हाँ हेलिक्स के अंदर जाना होगा। सबसे पहले तो हम इसका लोगो चेंज करेंगे, यहाँ पर अपना लोगो लगाएंगे और यहाँ पर फेविकॉन चेंज करेंगे। इसे हम फेविकॉन बोलते हैं। जैसे आपने देखा होगा साइट्स के यहाँ पर फेसबुक का, यहाँ पर फेसबुक का लोगो आता होगा, इन्हें हम फेविकॉन बोलते हैं। तो चलिए यहाँ से शुरुआत करते हैं। यहाँ से बेसिक्स पे चलते हैं और सबसे पहले फेविकॉन का ऑप्शन आता है आपके पास, यहाँ से सिलेक्ट इमेज करते हैं। तो हमारे पास अभी इमेजेस नहीं है तो यहाँ से अपलोड करेंगे, नीचे चलेंगे, यहाँ से थोड़ा नीचे जाके स्क्रॉल डाउन और यहाँ से चूज फाइल। मैंने कुछ इमेजेस पहले से डिजाइन की हुई हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने लोगो तैयार किया हुआ पहले से ही। सिलेक्ट एंड अपलोड, यहाँ से सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज सिलेक्ट हो चुकी है, यहाँ पर ये वाली, और इंसर्ट करेंगे। आप देख सकते हैं इंसर्ट हो चुकी है। अब हमें क्या करना होगा, अब लोगो लेना होगा। लोगो के लिए यहाँ से सिलेक्ट इमेज, लोगो भी हम सेम रखेंगे। यहाँ से रेटिना लोगो मीन्स आपका टैबलेट का जो लोगो होता है, जब आप टैबलेट व्यू पर यूज करते हैं। मोबाइल लोगो यानी मोबाइल पर जब आप यूज करेंगे तो मोबाइल का लोगो कैसा चाहिएगा। अब यहाँ से इसे सेव करेंगे। सेव होने के बाद अपनी साइट पर जाएंगे और चेक करेंगे। आप देख सकते हैं लोगो चेंज हो गया, यहाँ पर फेविकॉन भी चेंज हो चुका है। यहाँ पर हम हमने पूरा ले लिया, इस वजह से थोड़ा ऐसा आ रहा है। यदि हम अपने इस बॉक्स को लेते क्रॉप करके तो ज्यादा अच्छा रहता, पर कोई दिक्कत नहीं है, हम यहाँ पर एग्जाम्पल के तौर पर यूज कर रहे हैं। अब हमें बाकी किसी चीज को नहीं छेड़ना है। अब हम यहाँ से बैक जाएंगे, सेव एंड क्लोज। दोस्तों अब साइट के अंदर सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स होती हैं कि मेन्यू कैसे बनाएं और यहाँ पर इसके अंदर मेन्यू कैसे लाएं, और यहाँ पर बाकी की सारी चीजें होती है, स्लाइडर होता है, फीचर्स होते हैं, फुटर होता है, फुटर को कैसे डिजाइन करें, इन चीजों को किस तरीके से हम डिजाइन करें। तो इसके लिए सिंपल सी बात है, मैं आपको बता दूं। पहले तो मेन्यू बनाएंगे। मेन्यू बनाना मेन काम है सबसे पहले तो। मेन्यू थोड़ा डिफिकल्ट भी है स्टार्टिंग में यदि आपको नहीं आता, बाकी सारा काम इतना डिफिकल्ट नहीं है। वहां पर आपको स्लाइडर उठाना और यहाँ पर आपको इंस्टॉल करके पेस्ट कर देना, आपको फीचर्स उठाने, इंस्टॉल करके पेस्ट कर देने, गैलरी उठानी है, बाकी काम इतना हार्ड नहीं है जितना मेन्यू बनाना हार्ड है। मेन्यू बना लोगे तो आपका आधा सा काम हो जाता है। तो यहाँ से आप पर डिपेंड करता है आप मेन्यू के अंदर कितने पेजेस रखना चाहें। तो यहाँ से क्लोज करते हैं इसे। अब आप देखिए दोस्तों, यहाँ पर हमारी मेन्यू है, मेन्यू मैनेजर, यहाँ पर मैनेज में क्लिक करेंगे, आप देख सकते हैं मेन मेन्यू है। मेन मेन्यू पर क्लिक करेंगे तो मेन मेन्यू के अंदर एक होम का आइकन आपको दिखाई देगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं बाय डिफॉल्ट थीम की थीम ने बनाया हुआ है, तो हम इसे तो एज इट इज रहने देंगे। यहाँ से न्यू करेंगे क्योंकि हमें और सारे पेजेस भी चाहिए, जैसे अबाउट हुआ, कॉन्टेक्ट अस हुआ। तो यहाँ से पेज का टाइटल देते हैं हम अबाउट, अबाउट अस। यहाँ से मेन्यू का स्टाइल चूज करेंगे, यहाँ से आर्टिकल में जाएंगे और single article, single article select करने के बाद यहाँ से सिलेक्ट एन आर्टिकल मांग रहा है, वो इसलिए क्योंकि अभी हमने कोई आर्टिकल बनाया नहीं है तो हम सिलेक्ट कैसे करेंगे, आर्टिकल कैसे बनते हैं। यहाँ से कंटेंट में जाना होगा और न्यू आर्टिकल्स बनाने होंगे। अभी हम इसे ऐसे ही सेव करेंगे, उसके बाद हम आर्टिकल बनाएंगे। यहाँ से सेव, ये बोल रहा है कि सिलेक्ट आर्टिकल वरना सेव नहीं होगा, तो कैंसिल करेंगे। सबसे पहले हमें सिलेक्ट आर्टिकल करना होगा। यहाँ से कंटेंट में जाएं और ऐड न्यू आर्टिकल, यहाँ से फीचर्ड आर्टिकल और आर्टिकल, यहाँ से हम आर्टिकल बनाएंगे।
यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो पहला आर्टिकल होगा वो अबाउट, जितने सारे आपको पेजेस बनाने उतने ही आपको आर्टिकल्स बनाने होंगे, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हैं होम पर हम क्लिक करें तो होम के अंदर कुछ आना भी तो चाहिए, तो वो आर्टिकल से ही तो आएगा। जब तक आप आर्टिकल मतलब एक पेज होता है, पेज डिजाइन नहीं करेंगे, अबाउट का पेज डिजाइन नहीं करेंगे तो उसे यहाँ पर लाएंगे कैसे। तो यहाँ से अबाउट का पेज और इसके अंदर हम कुछ भी ऐसे ही पेस्ट कर देते हैं। मैं इसे मैं इसे कॉपी कर लेता हूँ और पेस्ट कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने अबाउट के अंदर सेव कर दूं मैं इसे, यहाँ से हम इसे सेव कर सकते हैं। कैटेगरी भी आप चूज कर सकते हैं। यहाँ से सेव, वो चीजें मैं आपको बाद में बताऊंगा, पहले सेव करते हैं और यहाँ से सेव एंड न्यू करते हैं, सॉरी, ताकि ये सेव हो जाए और एक नया पेज ओपन हो जाए। एक नया आर्टिकल बनाते हैं, इसके अंदर हमारा होगा, यहाँ पर आप मैंने पहले वर्क किया था तो उसके अंदर आप देख सकते हैं मैंने काफी सारे बनाए थे। तो यहाँ पर हम वर्क का एक नया पेज बनाते हैं, उसके अंदर भी हम एक्स वाई जेड ऐसे ही लिख देते हैं और सेव एंड न्यू। पहले हम आर्टिकल्स वगैरह बना लें, उसके बाद हम काम करेंगे। यहाँ पर contact us, save and new, यहाँ पर हमारे तीन बन चुके हैं, एक और बना लेते हैं। यहाँ से हमारे पास about us, contact us, work and my friends, sorry my self बना लेते हैं। यहाँ पर सेव एंड क्लोज, यहाँ से सेव एंड क्लोज करेंगे। आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर चार पेजेस बनाए हुए हैं। तो अब चार आर्टिकल्स को हमें वहां पर जाके मेन्यू के अंदर, अभी ये हमारे शो नहीं होंगे शायद, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा अभी कोई आर्टिकल नहीं आया। तो उसे लाने के लिए हमें मेन्यू के अंदर मैनेज करना होगा, मैनेज के अंदर जाना होगा और यहाँ पर हमारी मेन मेन्यू है, इसके अंदर जाना होगा। मेन मेन्यू ये वाली लाइन है आपकी जिसके अंदर हमारा होम आ रहा है, ये बाय डिफॉल्ट है। तो यहाँ पर होम के अंदर अब फिर से न्यू आइटम क्रिएट करना होगा। जो हमने वहां पर आर्टिकल्स बनाए थे उन्हें सेम दोबारा से यहाँ पर बनाना होगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं अबाउट, अबाउट अस और यहाँ से सिलेक्ट, यहाँ से आर्टिकल सिलेक्ट करता हूँ मैं और सिंगल आर्टिकल सिलेक्ट करता हूँ। यहाँ से सिंगल आर्टिकल सिलेक्ट करने के बाद यहाँ से आर्टिकल को सिलेक्ट करना, किस आर्टिकल को लाना है, तो अबाउट अस में अबाउट अस को सिलेक्ट करते हैं और सेव एंड न्यू कर देते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बन चुका होगा। आप देख सकते हैं अबाउट अस हमारा आ चुका है और अबाउट अस में हमने जो एक्स वाई जेड लिखा था वो सब कुछ आ चुका है। तो आपको यहाँ पर अच्छे से दिखाई दे रहा होगा दोस्तों। अब यहाँ पर हम नेक्स्ट लेते हैं। नेक्स्ट हमारा था माई सेल्फ और माई सेल्फ को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ पर आर्टिकल सिंगल, यहाँ से सिलेक्ट और my self, save and new. यहाँ से वर्क सिलेक्ट करते हैं और आर्टिकल को सिलेक्ट करते हैं। यहाँ से आर्टिकल सिंगल, यहाँ से select and article work, save and new. यहाँ पर हमारे चेक करते हैं, यहाँ पर हमारे चार बन चुके हैं। हमारा लास्ट है कॉन्टैक्ट अस। कॉन्टैक्ट अस का एक मेन्यू बनाते हैं और यहाँ से सिंगल आर्टिकल, आर्टिकल्स के अंदर सिंगल आर्टिकल और यहाँ से सिलेक्ट के अंदर हमारा कॉन्टैक्ट अस को सिलेक्ट करते हैं। आप देख सकते हैं हमने सभी को सिलेक्ट कर लिया है। यहाँ से सेव एंड क्लोज करेंगे क्योंकि हमें कोई अब नया नहीं बनाना, तो सेव एंड क्लोज। यहाँ पर हमारे पांच ऑप्शंस आ चुके हैं। यहाँ से रिफ्रेश करेंगे, आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारा बन चुका, लेकिन अभी इस मेन्यू के अंदर हमारा कुछ भी नहीं है, तो इस वाले मेन्यू को हम बाद में क्रिएट करेंगे। पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी मेन्यू क्रिएट हो चुकी है, लेकिन मेन्यू के अंदर अभी हमने ज्यादा कुछ डिजाइन नहीं किया। होम तो हमने खाली छोड़ा हुआ है, अबाउट अस, माई सेल्फ और वर्क, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने थोड़ा बहुत लिखा था, और कॉन्टैक्ट अस। इन सभी पेजेस को बाद में बाद में डिजाइन करेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर इन्हीं सभी चीजों को दोबारा से लेके आएंगे। तो इसके लिए क्या करना होगा, कंट्रोल पैनल में जाना होगा और एक्सटेंशंस में जाना होगा। यहाँ से मॉड्यूल्स में जाना होगा, एक्सटेंशंस के अंदर मॉड्यूल्स में और मेन मेन्यू, क्योंकि ये हमारी मेन मेन्यू है। यहाँ पर यहाँ पर हम मेन मेन्यू ही लगानी है हमें। यहाँ पर तो हमने लगा दी मेन मेन्यू, अब यहाँ पर भी लेके आनी है। इसकी जो पोजीशन है, सबसे पहले वो पोजीशन चेक करेंगे हम, ये कौन सी पोजीशन है। तो यहाँ से स्लैश Question mark TP is equal to one. अब आप देख सकते हैं यहाँ पर TP is equal to one के अंदर आपको पोजीशंस खाली मिल जाएंगी। यहाँ पर हम चेक करेंगे तो हमारी जो यहाँ पर पोजीशन है वो ऑफ कैनवास है। यहाँ पोजीशंस के नाम है अपने अपने, ऑफ कैनवास है। यहाँ पर जो मेन्यू की पोजीशन थी वो मेन्यू थी, पोजीशन का नाम भी मेन्यू था। यहाँ top one, top one, logo, यहाँ पर ये सारी पोजीशंस हैं, तो हम इसे हटा देंगे। हमें पता चल गया ऑफ कैनवास पर लगाना है। तो यहाँ से आप समझ ही गए होंगे कि पोजीशंस किस काम आती हैं। स्टार्टिंग में मैंने जो आपसे कॉन्फ़िगरेशन ऑन कराई थी वो इसीलिए थी। यहाँ से अब हमें मेन्यू के अंदर जाना होगा और मेन मेन्यू के अंदर जाने के बाद हमें यहाँ पर सबटाइटल्स को येस करना होगा और यहाँ से शो टाइटल आप रखना चाहें तो रखें, मैं आपको बता दिखा देता हूँ शो टाइटल क्या होता है। पोजीशन हमें ऑफ कैनवास सेलेक्ट करनी होगी, ऑफ कैनवास, क्योंकि हम ऑफ कैनवास पर दिखाना चाहते हैं अपनी। और इसे सेव, यहाँ से सेव करें और फिर हम चेक करेंगे कि हमारी मेन्यू आई है कि नहीं। यहाँ से रिफ्रेश, अब हम यहाँ से चेक करते हैं, आप देख सकते हैं हमारी मेन्यू आ चुकी है। यहाँ पर हमारा मेन मेन्यू ये टाइटल है, मैंने अभी आपको बताया था, आप हाइड करना चाहें तो इसे हाइड कर सकते हैं यहाँ से और सेव करें। आप, आप देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा टाइटल हाइड हो जाएगा। आप देख सकते हैं हमारा टाइटल हाइड हो गया, लेकिन ये हाइड अच्छा नहीं लग रहा, होना चाहिए साथ, तो अब ज्यादा अच्छा है यहाँ पर। ठीक है, हमारी सब मेन्यूज मैंने ऑन की, हमने अभी सब मेन्यूज बनाई नहीं है, लेकिन आप चाहें तो वो यहाँ पर दिखाई देंगी आपको जब आप इन्हें यूज करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा लिंक सेम है, जहाँ अबाउट अस है वहाँ अबाउट अस है, यहाँ से जाएं या वहां से जाएं, बात एक ही है दोनों के अंदर। ये काम कब आएगी? ये काम आएगी जब आप इसे मोबाइल व्यू पे यूज करें। आप देख सकते हैं यहाँ पर, अब यहाँ पर हमारी काम आएगी, क्योंकि यहाँ पर हमारा जो मेन्यू वो नहीं आएगा मोबाइल व्यू के अंदर, यहाँ से हमारा मेन्यू आएगा। दोस्तों इसीलिए responsive साइट्स मैंने बताई थी, लैपटॉप के लिए अलग होती हैं और मोबाइल का व्यू उनका अलग होता है अपना। यहाँ पर आप देख सकते हैं हल्का सा फर्क है, यहाँ पर मेन्यू दिखाई दे रहा है और यहाँ पर मेन्यू नहीं दिखाई दे रहा। बाकी और बाद में फर्क आ जाएगा सभी चीजों का। तो इन्हीं को हम responsive साइट्स बोलते हैं। तो यहाँ पर हमारी मेन्यू क्रिएट हो चुकी है। यहाँ पर अब हमें पेजेस बनाने हैं, वो हम बाद में बनाएंगे। सबसे पहले साइट के अंदर आजकल जो ट्रेंड है वो स्लाइडर का है। स्लाइडर होना चाहिए, एक अच्छा सा स्लाइडर लेंगे हम। स्लाइडर एक एक्सटेंशन है, डाउनलोड करेंगे, हमें कुछ बनाना नहीं है अपनी तरफ से, बस डाउनलोड करना है और पेस्ट करना है। बड़ा सिंपल है, ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, मैंने आपको एक साइट बताई थी जूम सेपर, जहां से मैंने हेलिक्स डाउनलोड किया था, वहीं से हमें कुछ एक्सटेंशंस डाउनलोड करनी होगी। जैसे कि एक स्लाइडर डाउनलोड करेंगे हम वहां से, यहाँ पर एक्सटेंशंस में जाएंगे, यहाँ पर एक्सटेंशंस के अंदर आप देख सकते हैं काफी सारे एक्सटेंशंस हैं। यहाँ पर स्लाइडर सिलेक्ट करेंगे। यदि आपको अपनी साइट बनाते समय एक आइडिया की जरूरत हो तो आप किसी भी साइट को ओपन करें। यदि आपकी साइट किसी स्कूल या कॉलेज के लिए है तो वहां से किसी स्कूल कॉलेज की साइट ओपन करें, वहां से आइडियाज लें। या फिर बिजनेस साइट है तो बिजनेस के आइडियाज लें दूसरे बिजनेस साइट से, वहां से थोड़ा आपको आइडिया मिलेगा कि साइट के अंदर क्या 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 लगाना चाहिए। तो यहाँ से स्लाइडर देखिए, मैंने स्लाइडर सर्च किया है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा स्लाइडर अभी सर्च नहीं हुआ, शायद दोबारा सर्च करना होगा। स्लाइडर एंड सर्च, आप देख सकते हैं दोस्तों हमारे स्लाइडर्स आ चुके हैं। यहाँ पर किसी भी एक स्लाइडर को डाउनलोड करें। मैंने इसे डाउनलोड पहले से ही कर लिया ताकि मेरा टाइम बचता रहे, तो मैं इस वाले स्लाइडर को लगाऊंगा। आप जिसको चाहें यहाँ से डेमो ले सकते हैं। पहले तो आप लाइव लाइव डेमो, आपको पता चल जाएगा कि ये स्लाइडर है कैसा। तो आप इनमें से किसी को भी लें। यहाँ पर फ्री चार स्लाइडर दिए हुए हैं, बाकी इनके पेड हैं, तो हम फ्री का यूज करेंगे। क्यों हम पेड का यूज करें डेमो के तौर पर? तो यहाँ से सबसे पहले मेरा स्लाइडर दिखा देता हूं मैं आपको कहां पर है। यहाँ पर डाउनलोड में यहाँ पर आप देख सकते हैं मोड एसपी स्मार्ट स्लाइडर 2.4। यहाँ पर हमारा एसपी स्मार्ट स्लाइडर है। कौन सा वाला है एसपी स्मार्ट स्लाइडर? ये वाला, ये वाला स्लाइडर यूज किया मैंने। तो इसे इंस्टॉल कैसे करना होगा, वही सेम तरीका है। यहाँ से पहले तो इसे क्लोज करें मेन्यू को जो हमने काम किया था। एक्सटेंशंस में जाएं, मैनेज में जाएं, इंस्टॉल में जाएं। यहाँ से इंस्टॉल करना होगा। यहाँ से चूज फाइल करें, वही डाउनलोड में जाएं जहां पर आपकी फाइल और सिलेक्ट करें, ओपन करें और अपलोड करें। बस सिंपल है दोस्तों। यहाँ से हमारी फाइल इंस्टॉल हो चुकी है। अब ये फाइल गई कहाँ होगी? ये फाइल मॉड्यूल्स में आई होगी। जी दोस्तों, हम जो भी चीजें इंस्टॉल कर रहे हैं वो मॉड्यूल्स हैं। तो यहाँ पर देख सकते हैं स्लाइडर तो हो गया, लेकिन यहाँ क्रॉस है और नन है। पोजीशन हमने कोई सिलेक्ट नहीं की है और यहाँ पर हमारा स्टेटस नन है। यहाँ पर क्रॉस है। क्रॉस का मतलब है अभी ये पब्लिश नहीं हुआ। सबसे पहले तो हम इसे पब्लिश करेंगे। पब्लिश करना मतलब साइट पर शो करना। अभी साइट पर ये आएगा नहीं, क्योंकि जब तक साइट हमने इसे पोजीशन नहीं देंगे तब तक ये क्यों आएगा। अभी इसे पता ही नहीं है कि ये कहां पर शो हो। तो सबसे पहले पोजीशन देखेंगे, कौन सी पोजीशन खाली है हमारी, यहाँ पर चाहिए हमें होम के नीचे। तो यहाँ पर कौन सी पोजीशन मिलेगी हमें, यहाँ पर question mark TP is equal to one. आप देख सकते हैं यहाँ पर तो हमें कोई पोजीशन खाली है नहीं, इसके नीचे चाहिए तो इसके नीचे एक टाइटल पोजीशन खाली है। ये आपको काफी छोटी दिख रही होगी, लेकिन इससे फर्क नहीं पड़ता क्योंकि हमारा स्लाइडर बढ़ा तो पोजीशन ऑटोमेटिक बढ़ जाएगी। तो हम टाइटल में लगाएंगे। जी दोस्तों, इसके बाद यहाँ पर कुछ पोजीशन है, यहाँ पर हमारा फुटर बनेगा, यहाँ पर हमारा फुटर बनेगा, काफी अच्छे से डिजाइन करेंगे हम। तो यहाँ से आप देख सकते हैं हम स्लाइडर को टाइटल में यूज करेंगे। आप देखिएगा जब आप यूज करके देखेंगे तो आपको समझ आ जाएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। यहाँ से मॉड्यूल में टाइटल में स्लाइडर में जाते हैं, स्लाइडर को ओपन करेंगे, एडिट, और सबसे पहले हम पोजीशन सेलेक्ट करेंगे, बाकी काम बाद में करेंगे। पोजीशन टाइटल सेलेक्ट करेंगे हम, टाइटल पोजीशन यहाँ पर सिलेक्ट हो चुकी है। शो टाइटल वो हाइड रखना तो हाइड रखिए, शो रखना तो शो। मैं आपको दिखा दूंगा टाइटल स्लाइडर का बेकार आता है तो हम हाइड ही रखेंगे, पहले शो दिखाऊंगा मैं आपको। तो यहाँ से स्लाइडर का स्टाइल कैसा होगा, मैं यहाँ से किसी भी स्टाइल को चूज कर सकता हूँ, मैक्सिमा मिनिमा जो आपको चाहिए। मैं यहाँ से ऑप्टिमा यूज करता हूँ। ये आप एक एक करके चेक करेंगे तो आपको समझ आ जाएंगे। यहाँ से मेन्यू असिस्टमेंट से यहाँ से प्ले पेज सिलेक्ट करना होगा। मेन्यू असिस्ट मेन्यू असाइनमेंट क्या होता है? मेन्यू असाइनमेंट का मतलब है आप किस किस पेज पे अपना स्लाइडर दिखाना चाहते हो, होम पे, अबाउट पे, माई सेल्फ पे, ऑल पे। तो मैं सिलेक्ट करूंगा सिर्फ होम को। ऑल पे करोगे तो सभी पे आएगा, only page that I selected. यहां से मैं सिर्फ होम पे चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि होम हमारा वेल डिजाइंड हो, बाकी सब पे नॉर्मल नॉर्मल काम करेंगे। यहां से मॉड्यूल परमिशन स्लाइडर, अब यहाँ पर स्लाइडर के अंदर जाना होगा, मेन काम। सबसे पहले मैं सेव करके दिखा देता हूं, बाकी आगे बढ़ेंगे। मैंने दो काम किए, पहले पोजीशन सेट की, पहले पोजीशन सेट की, दूसरा असाइनमेंट में होम सेलेक्ट किया। बस दो काम हुए हमारे और सेव किया। अब यहां से चेक करेंगे, आप देख सकते हैं स्लाइडर आ तो गया लेकिन अभी काम नहीं कर रहा। वो क्यों काम नहीं कर रहा? वैसे सही जगह पर आया है, इसके नीचे और इसके ऊपर, लेकिन काम नहीं कर रहा क्योंकि अभी स्लाइडर के अंदर हमने इमेजेस तो दिए ही नहीं। इमेजेस देने जरूरी है। यहां से हम स्लाइडर में जाएंगे, यहां से दो चीज होगी, तीसरी चीज को हमें छेड़ना नहीं है, परमिशन है, इन्हें हमें बिल्कुल टच नहीं करना। यहां से स्लाइडर में जाएंगे और स्लाइडर को ऐड करना होगा, ऐड न्यू स्लाइड, स्लाइड बनाने होंगे हमें। यहां से स्लाइड, यहां से इमेज पर जाएं, इमेज सोर्स को कस्टम करें और यहां से सिलेक्ट इमेज करें। अब एक अपनी इमेज डाउनलोड करें जो आपको स्लाइडर में लगानी है। तो मैं कुछ इमेज अपलोड करता हूं यहाँ पर, चूज फाइल्स, यहाँ पर यहाँ पर एक काफी अच्छी इमेज लग रही है, मैंने डाउनलोड की थी। यहां से इसे ओपन करते हैं और अपलोड करते हैं। यहां से अपलोड हो जाएगी दोस्तों। अब यहां से सिलेक्ट होगी। यहाँ पर आप देखिएगा, यहाँ पर यूआरएल कुछ नहीं, मैं इस पर क्लिक करूंगा तो यहाँ पर यूआरएल आ जाए। यहाँ से इंसर्ट मतलब ये अब इंसर्ट हो चुकी है। तो यहाँ से इतना काम हो गया। अब इसे हम फिर से सेव करेंगे, यहाँ से सेव करना होगा। इसका नाम हम स्लाइड वन दे देते हैं, जो आप नाम देना चाहें वो नाम दे सकते हैं आप, और सेव करेंगे।
हाँ, यहाँ पर हमारी स्लाइड, सॉरी कुछ गलती हो गई है, आ, पहले आर्टिकल सेलेक्ट करना होगा शायद। यहाँ से इमेज कस्टम, कस्टम के अंदर इमेज सेलेक्ट करेंगे और इंसर्ट करेंगे। यहाँ से नॉर्मल, यहाँ से आप इमेज पर टाइटल दे सकते हैं यदि आप कुछ देना चाहें तो, नहीं तो इसे खाली भी छोड़ सकते हैं। मैं यहाँ से आर्टिकल अबाउट सेलेक्ट करता हूँ और सेव करता हूँ। हाँ, अब हमारा इमेज सेव हो चुकी है। यहाँ पे डबल हो गया है, डबल क्लिक हो चुका है। यहाँ से कैंसिल कर देंगे एक को, ओके। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक स्लाइडर, एक स्लाइड बन चुकी है। तो इसे ओपन करेंगे और आप देख सकते हैं यहाँ पर एक इमेज लगाई है मैंने और यहाँ पर एक आर्टिकल सेलेक्ट किया, बाकी और कुछ नहीं किया। पहले इसे चेक कर लेते हैं। यहाँ से सेव करेंगे, यहाँ से सेव हो चुका है। तो अब होम पे जाके अपनी यहाँ पर इसे चेक करेंगे। आप देख सकते हैं हमारा स्लाइडर तैयार हो चुका है। यहाँ पर जो हमने अबाउट अस सेलेक्ट किया था तो ये अबाउट अस का लिंक बन चुका है। यहाँ पर, यहाँ पर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आप अबाउट अस पर पहुंच जाएंगे। जी दोस्तों, यहाँ से आप देख सकते हैं आपको वापस होम में जाना होगा। यहाँ पर आप चाहें तो होम का भी लिंक दे सकते हैं, लेकिन उसके लिए जो हमने होम का पेज हमने बनाया ही नहीं है, कॉन्टैक्ट में ये ऑटोमेटिक होम है, हमें इसे डिलीट करके अपना एक होम का आर्टिकल बनाना होगा, तब जाके आप होम दे सकते हैं यहाँ पर। और चाहें तो आप ना भी देना चाहें तो कुछ नहीं भी दे सकते हैं। तो यहाँ से स्लाइडर आप अभी यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि हमारा स्लाइड नहीं हो रहा क्योंकि एक ही इमेज लगाई है ना हमने। अभी यहाँ से एक नया स्लाइड लगाना होगा। यहाँ से स्लाइड लगाने के लिए पहले आर्टिकल सेलेक्ट करें, दूसरे स्लाइड का आपको जिस पेज के लिए वो स्लाइड बनाना है, मान के चलिए आपका पेज है और उस पर स्लाइड आ रहा तो उस पर कोई क्लिक करे तो वो क्लिक पे भी तो कहीं जाना चाहिए, उसके लिए आपको एक आर्टिकल बनाना होगा। हमने आर्टिकल बनाया नहीं है तो मैं इन्हीं में से कोई सिलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ से वर्क सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ से इमेज कस्टम सिलेक्ट और एक नई इमेज अपलोड करते हैं। यहाँ से इस, इसको करते हैं इस बार और start upload. Total size exceed, ये इमेज साइज थोड़ी बड़ी है। यहाँ से पहले हम ऐसा करते हैं, इस इमेज को थोड़ा छोटा कर लेते हैं। यहाँ पर इमेज का साइज काफ़ी बड़ा है, चार एम बी की इमेज है। यहाँ से एडिट, मैं पेंट से एडिट करके इसे थोड़ा क्रॉप कर लेता हूँ।
क्रॉप एंड सेव। मैं इसका नाम ए ए देता हूँ और सेव। यहाँ से क्लोज। आप देख सकते हैं हमारी इमेज तैयार हो चुकी है। यहाँ पर इसका साइज थोड़ा कम हुआ है, अब शायद ये यूज हो जाए। सेम प्रॉब्लम, अभी साइज थोड़ा बड़ा है, हमें तीन एमबी से कम साइज की इमेजेस लेनी होंगी, वरना आपकी साइट में क्या होगा कि वो लोड होने में काफी टाइम लेगी। इसे दोबारा से क्रॉप करते हैं। ये काफी जरूरी चीज है, इन चीजों का ध्यान रखिए। आप यदि कम साइज का डाटा यूज करेंगे तो आपको काफी आसानी होगी। इससे क्या होगा कि आपका जो इससे क्या होगा कि आपकी जो साइट है वो लोड होने में टाइम वगैरह नहीं लेगी। जी दोस्तों, यहाँ पर इस, इस चीज का आपको काफी फायदा मिलेगा। यहाँ हम बीबी के नाम से सेव करते हैं और मिनिमाइज करते हैं, इसे पहले चेक करते हैं। अब ठीक है, हमारे दो पॉइंट बानवे एम बी की है, अब ये अपलोड हो जाएगी। काफी जरूरी चीज है, छोटी साइज की इमेजेस आपको काफी फायदा देंगी। यहाँ से अपलोड, यहाँ देख सकते हैं आप अपलोड हो चुकी है। अब यहाँ से सिलेक्ट एंड इंसर्ट, यहाँ पर हमारी इमेज इंसर्ट हो चुकी है, बाकी सारे काम हो चुके हैं। यहाँ से सेव, अब आप देख सकते हैं हमारी स्लाइड बन चुकी। सॉरी, यहाँ से फिर डबल क्लिक हो गया, एक बार कैंसिल करेंगे। अब हम यहाँ से इसे सेव करेंगे, यहाँ से चेक करेंगे। अब हाँ, यहाँ से रिफ्रेश, तो दोस्तों आप देख सकते हैं अब आपकी स्लाइडर यूज हो रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका स्लाइडर काम कर रहा है, आप बटन से भी इसे काम करा सकते हैं और इमेजेस लगा सकते हैं आप स्लाइडर के अंदर, दो चार पाँच दस जितनी आप चाहें। मैं इन्हें दो पर ही छोड़ देता हूँ। हाँ, बाकी चीजें मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर आप देखिए, यहाँ पर हमारी इमेज है। यहाँ पर प्री टाइटल क्या होता है, यहाँ पर हम प्री टाइटल देते हैं जी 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 और सेव कर देते हैं। मैं आपको दिखा, आपको अभी पता चल जाएगा प्री टाइटल क्या है। आ, ये सेव नहीं हुआ शायद।
कस्टम टाइटल, टाइटल देते हैं ए ए, पोस्ट टाइटल देते हैं बी बी, ताकि आपको अलग अलग दिखाई दे तो सब पता चल जाएगा। ये तीन तरीके के टाइटल, प्री, पोस्ट और मेन टाइटल। प्री होता है, प्री का मतलब होता है पहले का, पोस्ट का मतलब बाद वाला, और टाइटल का मतलब होता है मेन टाइटल। जी दोस्तों, यहाँ से सेव किया हमने, यहाँ पर आप देख सकते हैं जी जी प्री टाइटल, मेन टाइटल और पोस्ट। यहाँ पर बी बी था जो हमारा पोस्ट टाइटल था, मीन्स बाद वाला टाइटल, और जो प्री टाइटल था जी जी वो सबसे स्टार्टिंग वाला, और ए ए कस्टम टाइटल मतलब बीच वाला। तो आप समझ ही चुके होंगे, आप अबाउट को बदल सकते हैं, उसके लिए अपनी लाइंस भी लिख सकते हैं। यहाँ पर अपने वर्क की लाइन जो आप यहाँ पर एक, एक लाइन या दो लाइन देना चाहें वो लिख सकते हैं। इसका कलर आप चेंज नहीं कर सकते, बाय डिफॉल्ट है। बाकी इसके अंदर आप यहाँ से ऑप्टिमा सेटिंग में जाकर बेसिक्स में जाएं और अपनी यहाँ पर स्लाइडर की हाइट को बढ़ा सकते हैं। मैं चाहता हूं कि मेरे स्लाइडर की हाइट 700 हो ताकि काफी अच्छा लुक दे वो। सेव, और यहां से चेक करेंगे तो आप देख सकते हैं हमारे स्लाइडर की हाइट यहां पर बढ़ गई है। एक और चीज, मैंने कहा था टाइटल हाइड करना, यहां से हमने टाइटल हाइड नहीं किया है तो हमारा टाइटल आ रहा है। यहां से हमें टाइटल को हाइड करना होगा और सेव करना होगा, क्योंकि स्लाइडर का टाइटल अच्छा नहीं लगेगा। अब आप देख सकते हैं हमारा टाइटल हट जाएगा और यहाँ पर जो गैप था वो बेकार लग रहा था वो भी जा चुका है। यहाँ से आप देख सकते हैं यहाँ पर अब हमारा काफी फिनिशिंग लुक आ रहा है। यहाँ से आप और इमेजेस यूज कर सकते हैं जितनी आप चाहें। यहाँ पर आप, हमने जिस पेज पर लगाया था, एक ही पेज पर हमने लगाया था, तो एक ही पेज पर हमारा स्लाइडर शो होगा, बाकी किसी पर शो नहीं होगा, होम पर शो होगा बस। आप देख सकते हैं। और एक चीज और, होम को लोड होने में काफी टाइम ले रहा है क्योंकि हमारी इमेजेस काफी बड़ी हैं। मैंने दो दो एमबी की इमेजेस यूज किए हैं, तकरीबन दो एमबी या तीन एमबी की इमेज है। आपको थोड़ी कम इमेज यूज करनी होगी, साइज इनका थोड़ा कम रखिए, इतना रखिए कि क्वालिटी भी खराब ना हो और साइज भी छोटा हो। तीसरी चीज, अब हम एक और चीज इंस्टॉल करेंगे इसमें फीचर्स। मैंने यहाँ से पहले ही डाउनलोड करके रखे हैं फीचर्स, मैं आपको दिखा देता हूँ। आपको जूम स्पेयर पर जाकर फीचर्स सर्च करना होगा। अब हमें यहाँ से दोस्तों फीचर्स डाउनलोड करने होंगे। मैं आपको बता देता हूँ कि फीचर्स ज़्यादातर साइट्स के अंदर होते हैं और फीचर्स मेन चीज़ें, काफ़ी अच्छी लुक आती है आपकी साइट की यदि आप फीचर्स यूज करते हैं। यहाँ पर एक ही फीचर है जो फ्री का है, तो मैंने डाउनलोड किया हुआ है और इसी को हम लगाएंगे। तो डाउनलोड पहले हमें करना क्या होगा दोस्तों, हमें एक्सटेंशन में जाना होगा वही, और सेव मैनेजर में इंस्टॉल करना होगा। फीचर्स इंस्टॉल करेंगे, यहाँ से चूज फाइल करेंगे और जो हमारा फीचर्स है यहाँ पर ये रहा मोड एसपी फीचर्स, यहाँ से इसे ओपन करेंगे और इंस्टॉल करेंगे।
यहाँ पर इंस्टॉल होने के बाद आप देख सकते हैं सक्सेसफुल। यहाँ से एक्सटेंशन में जाएंगे और वही मॉड्यूल में जाएंगे। और एक चीज और दोस्तों आपको बता दूं मैं, एक ही पोजीशन पे आप कई सारी चीजें लगा सकते हैं। जैसे हमारा स्लाइडर टाइटल में है तो हम टाइटल में अगर दूसरी चीज लगाएंगे तो वो इसके नीचे आ जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपने सोचा कि आपकी टाइटल की पोजीशन तो भर गई तो हम क्या लगाएंगे, अब आपको आपके पास तो पोजीशन मिडल में कोई है ही नहीं, फिर यहाँ पे है, यहाँ पे है, साइड में है, लेकिन हमारे फीचर्स तो हमें यहाँ पे नीचे लाने हैं, तो उसके लिए हमें टाइटल में ही फीचर्स को ऐड करना होगा। सिंपल है दोस्तों। यहाँ से यहाँ पर आप फीचर्स को पहले पब्लिश करें। अब यहाँ से एडिट करेंगे फीचर्स को। यहाँ से फीचर्स को एडिट करने के बाद यहाँ से टाइटल को हाइड कर देंगे, मैंने बताया। फिर पोजीशन सेलेक्ट करेंगे, पोजीशन हम वही टाइटल रखेंगे। हमारा मेन काम हो चुका है। अब हमारे फीचर्स अभी आएंगे नहीं, लेकिन मैं आपको दिखा देता हूँ। अभी हमें इनकी थोड़ी सेटिंग करनी होगी। आप देख सकते हैं यहाँ पर कोई फीचर्स नहीं आए क्योंकि हमने अभी उन्हें डिजाइन तो किया ही नहीं, हमें बनाने हैं। यहाँ पर फीचर वन, आप इस फीचर के अंदर आप पांच फीचर ऐड कर सकते हैं, टू, थ्री, फोर एंड फाइव। तो हम दो या तीन यूज करेंगे। यहाँ से आप देख सकते हैं फीचर्स के अंदर आप आइकन भी यूज कर सकते हैं और अपनी इमेज चाहें तो इमेज यूज कर सकते हैं। पहले मैं आइकन यूज करके दिखाऊंगा, उसके बाद हम इमेज यूज करेंगे। यहाँ से आइकन होगा हमारा, ये सारे आइकन्स हैं आपके, आप किसी भी तरीके का आइकन यूज कर सकते हैं इसमें से अपनी तर, अपने हिसाब से जो आपको अच्छा लगे। यहाँ से मैं ऐसे सिलेक्ट कर लेता हूँ, ऐसे ही टाइटल देता हूँ मैं फीचर वन, डिस्क्रिप्शन देता हूँ मैं, जो हमने कॉपी किया था उसी को पेस्ट कर देते हैं, ज़्यादा बड़ा भी नहीं होना चाहिए। यहाँ पर रीड मोर टेक्स्ट, मैं अभी आपको सभी चीज़ों को समझा दूंगा। यहाँ से सेव।
अभी हमारा टाइटल सॉरी फीचर नहीं आया है यहाँ पर, इसका मतलब पहले पोजीशन चेक करते हैं। सॉरी, हमने पोजीशन गलत जगह पर दे दी। हेलिक्स के अंदर टाइटल टाइटल पोजीशन देनी है। सेव करेंगे और यहाँ से चेक करेंगे। अभी भी हमारा फीचर ऐड नहीं हुआ है।
दोस्तों हमारी यहाँ पर प्रॉब्लम ये थी कि हमने यहाँ पर मेन्यू असिस्ट असाइनमेंट सेलेक्ट नहीं किया था। सबसे पहले फीचर्स का हमें ये सारी चीजें भरने के बाद यहाँ से पोजीशन सेलेक्ट हो जाएगी, हाइड टाइटल, उसके बाद मेन्यू असाइनमेंट, यहाँ से हमें ऑन सिलेक्टेड पेज, मैं यहाँ पर होम पर सिलेक्ट करता हूँ और सेव करता हूँ। यहाँ से सेव करने के बाद अब चेक करेंगे हम तो यहाँ पर आपको दिखाई देगा। आप देख सकते हैं हमारा पहला फीचर आ चुका है। अभी ये ठीक से नहीं आ रहा तो हम इसे सेट करेंगे। पहले हम बाकी के कम से कम तीन फीचर्स यूज कर लें। यहाँ पर आइकन ठीक है एडजस्ट, यहाँ पर टाइटल इसका फीचर टू, डिस्क्रिप्शन इसका जो हमने कॉपी किया था, यहाँ से रीड, यहाँ से रीड मोर, और यहाँ पर थर्ड वाले का आइकन यहाँ पे ये वाला एफ थ्री, और यहाँ पर पेस्ट, और बस तीन फीचर्स यूज करेंगे हम। सेव करते हैं और यहाँ पर चेक करते हैं। आप देख सकते हैं हमारे तीन फीचर्स आ चुके हैं, लेकिन यहाँ क्या हो रहा है कि यहाँ पर हमारा स्पेस खाली है। तो यहाँ से मॉड्यूल परमिशन में जाएंगे, यहाँ से स्टाइल में जाएंगे और देख सकते हैं यहाँ कॉलम्स चार बने हुए हैं। तो हमें एक कॉलम को कम करना होगा। यहाँ पर तीन कॉलम यूज करेंगे या फिर हम फीचर्स चार यूज करें, ऐसा हो सकता है, या फिर तीन कॉलम यूज करें। तो हमने तीन कॉलम यूज कर लिए हैं, तीन फीचर हैं तो तीन ही कॉलम यूज किए हैं। यहाँ से रिफ्रेश, आप देख सकते हैं यहाँ पर फीचर्स एडजस्ट हो चुके हैं पूरे डिस्प्ले पर। ये वाला थोड़ा अलग आ रहा है तो इसको चेंज कर देते हैं। फीचर थ्री, यहाँ से रीड, रीड मोर, इसे लिंक दे देते हैं और सेव कर देते हैं। अब आप यहाँ पर चेक कर सकते हैं तीनों का कलर ब्लू हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं। अब यहाँ पर ये हमारा फीचर्स का डिस्क्रिप्शन, यहाँ पर टाइटल है, सॉरी यहाँ पर आइकन है। आइकन की जगह आप इमेज भी लगा सकते हैं, जैसे मैंने बताया था आपको। मैं एक आइकन पर इमेज लगा के दिखा देता हूँ। यहाँ से पहले इमेज सेलेक्ट करें, अब यहाँ से सिलेक्ट इमेज, और एक जो इमेज आपने बनाई है आइकन के लिए, या तो आप उन्हें खुद डिजाइन करें या फिर कहीं से डाउनलोड करें। मैंने कुछ बनाई हुई है, यहाँ से डेस्कटॉप में, डेस्कटॉप से न्यू फोल्डर में इमेजेस में मैं ये वाली इमेज यूज करता हूँ और ओपन करता हूँ। यहाँ से अपलोड, यहाँ से सिलेक्ट और इंसर्ट। अब मैं इसे सेव कर देता हूँ क्योंकि मैंने इमेज लगा दी है। अब चेक करेंगे कि हमारी इमेज आई है कि नहीं।
आप देख सकते हैं इमेज काफी बड़ी है तो यहाँ से इसका साइज हमें क्रॉप करना होगा। थोड़ी इमेज छोटी रखें, इतनी बड़ी इमेज अच्छी नहीं लगती। इससे थोड़ी लार्ज करें, इससे थोड़ी कम करें, मतलब बीच की इमेज रखें, अपने हिसाब से सेटल करें। मैंने आइकन पे ही सेट कर देता हूँ और इसे सेव कर देता हूँ। यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो दोस्तों आपको मैंने स्लाइडर लगाना बताया, फीचर लगाने बताए। आप कहीं से किसी साइट से एग्जाम्पल लीजिए, जैसे काफी सारी साइट्स हैं, किसी भी, किसी की भी साइट को ओपन कीजिए, एप्पल की है, ऊबर की है, किसी की भी साइट को ओपन कीजिए और वहां से देखिए आपको कैसी साइट बनानी है। तो यहाँ पर इतना काम हो चुका है। अब आपको एक एक पेज डिजाइन कीजिए अपना अबाउट वगैरह का, इसमें कोई बड़ी चीजें नहीं है। यहाँ से अपना फीचर हो गया, इसके बाद जो आप चाहें उसे ऐसे ही ऐड करते जाएं, डाउनलोड करें और ऐड करें। यदि आपको यहाँ पर इमेज गैलरी चाहिए तो यहाँ से इमेज गैलरी सर्च करें, यहाँ पर ऐसे ही सिंपल एक्सटेंशंस में जाएं, वहां से आपको डाउनलोड करनी होगी और वहां पर लगानी होगी और उसके अंदर आप अपनी इमेजेस लगा सकते हैं। यहाँ पर मैं आपको एक दिखा देता हूँ, यहाँ पर देख सकते हैं आप एसपी फ्लिकर गैलरी, इसे डाउनलोड करें और इसे आप अपने यहाँ पर इसके नीचे लगा सकते हैं या फिर कहीं पर भी जैसा आप अपनी साइट को डिजाइन करना चाहें वैसे आप डिजाइन कर सकते हैं। तो दोस्तों Joomla काफी अच्छा है, सिंपल है, आसान यूज करना। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के video में बस इतना ही। ये video काफी लंबा हो गया है तो मैंने इसमें आपको Joomla का यूज करना बताया। सिंपल है, टेम्पलेट्स यूज कीजिए, एक्सटेंशंस यूज कीजिए और अपने पेज को डिजाइन तो आप खुद ही करना होगा। अबाउट अस में क्या होता है, अपने बारे में इंफॉर्मेशन दीजिए, बस यहाँ पर आपको डिजाइन करना होगा। उसके लिए क्या करना होगा आपको, मैं आपको ये भी थोड़ा सा बता देता हूँ। यहाँ से कंटेंट में जाएं, आर्टिकल्स में जाएं, आपका जो अबाउट का पेज है उसे यहाँ पर डिजाइन कीजिए। यहाँ पर इसके अंदर आपको जो लिखना है वो लिखिए। यहाँ पर आप इसे यहाँ से हटाइए और यहाँ पर अपनी इंफॉर्मेशन लिखिए उसे ठीक से। यहाँ पर आप इमेजेस यहाँ से लगा सकते हैं यदि आप अपने इमेज लगाना चाहें। मैं इस इमेज को लगाता हूँ, इंसर्ट और सेव। आप देख सकते हैं हमारी इमेज लग चुकी है और बाकी की आप इसकी डिस्क्रिप्शन में जो भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं। तो काफी ज्यादा मैंने जितना हो सके उतना बता दिया है इस video में। यदि आपको अब भी कोई दिक्कत हो Joomla के अंदर तो आप मुझसे कमेंट्स में लिख सकते हैं, मैं उस चीज को आपको नेक्स्ट video में डिफाइन कर दूंगा। इसके आगे हम नेक्स्ट video में बात करेंगे। तो धन्यवाद दोस्तों, आज के लिए इतना ही काफी है। यदि ये video आपको अच्छा लगा हो और इससे कुछ सीखने को मिला हो तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं आप और लाइक कर सकते हैं।